लो फ्रेंड आज में बनाका दिखाऊंगी डाल पुरी रेसिपी बहुती सफ्ट होता है और नरम होता है बहुती नरम होता है वो खाने में भी बहुत अस्छे लगता है मैं यहाँ पर मूम का डाल का डाल पुरी बनाऊंगी इसलिए मैंने मूम का डाल ले लिया एक पाउर औ इसको मैं आधा घंड़े के लिए भीगो कर रखूंगे आधे घंड़े के बाद डाल को अच्छे से धोक कर में फिक पीस लूँगी मैं आधा डाल का डाल पड़ी बनाऊंगी इसलिए मैं हाफ भी डाल ले रही हुआ से गरम पनी करने के लिए रख दिया यहाँ पर एक बॉल मैं दली है थोड़ा से नमक और एक जो डो है ना गरम पनी से लगाऊंगी अच्छे से गरम पनी से टाइट से दो बना लोंगी धीरी धीरे गरम पनी एड़ करूंगी अच्छे मालिश भी देना है थोड़े देर के लिए पिट डो को ढख कर रख देना है अच्छे मालिश भी देना है थोड़े देर के लिए नहीं मीही पिसा हुआ भी नहीं चाहिए एकदम दरबर दरबर भी नहीं चाहिए पैन में ओयल लिया थोड़े सा हल्दी पाउडर मिट्ची पाउडर और नमक पिसा हुआ डाल को दे दोंगी लो फ्रेम में इसको पकाऊंगी चलाते रहना है तो नीचे लग जाता है और एक पर महिदा को लेकर मालिस दे दूंगी और डाल को में एक प्लेट में ले लिया थंड़ा करने के लिए रख दिया मालिस देकर छोटा छोटा जोटा जो बना लो कर दो कि एक का टोड़ी से देकर इसके अंदर डाल का पॉर्ट जो स्टापिंग बनाकर रखिए थी स्टापिंग डालूंगी मेरे रिसीप्याइब अच्छा लगए तो मैंने चल्ण को सब्सक्राइब जरूर कीजिए मैंने चल्ण पर विजिट कीजिए और भी वीडियो है देखिए देखिए तर्फेश बेल दोगी हलका हाथों को बेल ना है फ्राई कर लूंगे मीडियम फ्लेम में फ्राई करना है ज्यादा फ्लेम में तक रख बन जाएगा इस फ्राई होगा फ्राई होने के बाद धक कर रख देना है ठंडा होने के लिए तब भी नारम बनेगा बस बन गया डाल पुड़ी बहुत ही सफ्ट बनता है खाड़ें में भी बहुत त्विस्टे आता है आप भी बनाएए और मारे चनल को सब्सक्राइब चुरूर कीजिए